तो गाइस आज सुबह सुबह बहुत बड़ी दिक्कत हो चुकी है। मेरी पूरी की पूरी हल्क फैमिली इस बड़ी सी शार्क के मुंह के अंदर फंस चुकी है।
अरे बेटा हमें बचा लो, हमें बचा लो।
पापा, पापा बचाओ!
ये शार्क सही में बहुत ही ज्यादा खतरनाक है। मुझे अपनी फैमिली को कैसे भी करके बचाना पड़ेगा। रेड हल्क, तुम तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो?
हा हा हा, हल्क के बच्चे, तुम्हें क्या लगता है तुम्हारी फैमिली को उस शार्क के मुंह में किसने डाला है?
क्या तुमने? रेड हल्क, मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा।
मुझे पकड़ने से पहले अपनी फैमिली को बचाओ, क्योंकि तुम्हारे पास टाइम बहुत ही ज्यादा कम है। तुम्हारी फैमिली शार्क के मुंह के अंदर है और ठीक 20 मिनट बाद वो शार्क के पेट में चले जाएंगे और एक बार वो शार्क के पेट में चले गए तो तुम उन्हें कभी नहीं बचा पाओगे।
पापा मुझे बचा लो, मुझे बचा लो।
देखो देखो, तुम्हारा बेटा बुला रहा है, जाओ जाकर अपनी फैमिली को बचाओ। Bye bye.
रुक जा रेड हल्क। अरे काइजर ये क्या हो गया? ये रेड हल्क ने तो मेरी पूरी की पूरी फैमिली को फंसा दिया है। मेरी पूरी की पूरी फैमिली उस शार्क के मुंह के अंदर है। मुझे जल्दी कुछ करना पड़ेगा क्योंकि वो शार्क 20 मिनट में मेरी पूरी फैमिली को खा जाएगी और एक बार वो खा गई तो मैं अपनी फैमिली को नहीं बचा पाऊंगा। पर मैं क्या करूं क्या करूं समझ नहीं आ रहा।
इधर आओ बच्चे, मैं तुम्हारी मदद करूंगा। मुझे पता है तुम अपनी फैमिली वालों को बचाना चाहते हो, उसके लिए तुम्हें उस शार्क को हराना पड़ेगा, मारना पड़ेगा।
अरे पर आप तो देख ही सकते हो मैं कितना कमजोर हल्क हूँ, मैं उस शार्क से कैसे लड़ूंगा?
बच्चे, क्या तुम मेरी तरह ताकतवर बनना चाहते हो? तो ये दूध पियो, इस दूध को पीने से तुम अपग्रेड हो जाओगे।
क्या ये दूध पीने से? पर मुझे दूध अच्छा नहीं लगता।
बच्चे, अगर तुम्हें मेरी तरह पावरफुल और स्ट्रांग बनना है तो तुम्हें दूध तो पीना ही पड़ेगा।
क्या सही में दूध में इतनी पावर्स होती है क्या?
हाँ बच्चे, दूध में बहुत पावर होती है।
चलो ठीक है, मैं इसको पी लेता हूँ।
रुक जाओ बच्चे, बच्चे इतनी आसानी से तुम्हें ये दूध नहीं मिलने वाला। अगर तुम्हें ये दूध चाहिए तो तुम्हें मुझे एबीसीडी सुनानी पड़ेगी।
क्या एबीसीडी? ये तो बहुत इजी है।
पहले सुनो तो सही, तुम्हें मुझे एबीसीडी सुनानी है पर उल्टी।
क्या उल्टी?
मतलब जेड से शुरू कर कर ए पर खत्म करना है।
अरे अंकल ये कौन सा हार्ड चैलेंज दे रहे हो? एबीसीडी उल्टी किसको आती है?
अगर तुम्हें ये दूध चाहिए और तुम्हें अगर अपनी फैमिली को बचाना है तो तुम्हें ये करना ही पड़ेगा।
अच्छा ठीक है ठीक है, मैं ट्राई करता हूँ। तो गाइस जल्दी जल्दी गुड लक हल्क लिख दो और मैं अंकल को उल्टी एबीसीडी सुनाने वाला हूँ। चलो अंकल शुरू करते हैं।
थ्री टू वन शुरू करो।
Z Y X W V U U T S R Q P O N M L K J I H G F E D C B A.
बहुत बढ़िया बच्चे, मैंने नहीं सोचा था तुम ये कर पाओगे। ये दूध तुम्हारा हुआ।
क्या सही में ये पूरा दूध मैं पी लूं?
हाँ बच्चे पी लो और हो जाओ अपग्रेड।
तो चलो गाइस फटाफट से ये पूरा का पूरा दूध पी लेते हैं और अपग्रेड हो जाते हैं।
और गाइस यार ये क्या आप देख सकते हो, ये दूध पीने से तो मैं सही में यहाँ पर बहुत ही ज्यादा पावरफुल हल्क में अपग्रेड हो चुका हूँ।
बच्चे मैंने तो बोला ही था दूध पियो और बॉडी बनाओ।
पर गाइस क्या मैं इतना खतरनाक होकर उस शार्क से लड़ सकता हूँ? मुझे नहीं लगता, क्योंकि आप देख सकते हो वो शार्क कितनी ज्यादा बड़ी है और अभी तो वो आधी पानी में है।
हल्क हमें बचा लो, मुझे बहुत डर लग रहा है, हम कभी भी उसके पेट में जा सकते हैं, फिर हम मर जाएंगे, बचा लो हमें।
तो गाइस सर अगर मुझे अपनी फैमिली को बचाना है तो मुझे और भी ज्यादा अपग्रेड होना पड़ेगा। उसके लिए मुझे चाहिए और भी बहुत सारा दूध। और वो अंकल पता नहीं कहाँ जा चुके हैं। मेरे फैमिली वालों तुम टेंशन मत लो, मैं वापस जरूर आऊंगा अपग्रेड होकर। मुझे एक इतने खतरनाक हल्क में अपग्रेड होना पड़ेगा ताकि मैं उस शार्क से लड़ सकूं और अपनी पूरी की पूरी फैमिली को बचा सकूं। वो शार्क सही में बहुत ही खतरनाक है और हमारे पास टाइम भी बहुत ही कम है। तो जल्दी जल्दी वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो और हम चलते हैं अपग्रेड होने। तो गाइस सर मुझे तो बिल्कुल समझ ही नहीं आ रहा है मुझे और मिल्क कहां से मिलने वाला है जिससे मैं अपग्रेड हो सकूं। मैं अभी तो बहुत ही ज्यादा कमजोर हल्क हूं, मुझे जल्दी से जल्दी अपग्रेड होना है, पर क्या करूं क्या करूं?
हल्क मैं आ चुका हूँ।
ये क्या स्पाइडरमैन, और ये क्या, ये तो मेरे लिए दूध लाए हैं। Thank you Spiderman.
रुक जाओ हल्क, मुझे पता है तुम्हें ये दूध चाहिए, पर उसके लिए तुम्हें मेरा एक काम करना पड़ेगा।
अरे अब क्या काम करना पड़ेगा? मुझे ये दूध जल्दी से जल्दी चाहिए।
अगर तुम मेरा काम करोगे तभी तुम्हें ये दूध मिलेगा, वरना मैं जा रहा हूँ।
अच्छा रुको रुको, तुम जो बोलोगे मैं वो करूंगा, बताओ क्या करना है?
तो मेरी बात सुनो, आज मैं जब स्कूल गया था तो मेरे सीनियर्स ने मेरी कार चुरा ली और वो मेरी गाड़ी लेकर भाग गए। तुम्हें मेरी गाड़ी वापस लानी पड़ेगी।
क्या तुम तो एक सुपर हीरो हो और तुम सीनियर से डर रहे हो?
अरे मुझे उनसे बहुत डर लगता है, तुम मेरी गाड़ी वापस लाकर दोगे या फिर नहीं?
ये तो बहुत ही ज्यादा इजी होने वाला है। मैं अभी जाता हूं और तुम्हारी गाड़ी लाता हूं, उसके बाद ये सारा का सारा दूध मेरा होने वाला है। मिलता हूं मैं स्पाइडरमैन।
ओके जल्दी आना।
तो गाइस अभी हमें स्पाइडरमैन को लाकर देनी पड़ेगी उसकी गाड़ी वापस कुछ छोटे मोटे लोगों से, फिर हमें बहुत सारा दूध मिलने वाला है और मैं उससे अपग्रेड हो पाऊंगा। तो जल्दी जाकर स्पाइडरमैन की गाड़ी लाते हैं। तो गाइस अभी आप देख सकते हो मैं स्पाइडरमैन की गाड़ी यहाँ पर चुराने आ चुका हूँ और उसने तो बोला था स्कूल के सीनियर है, यहाँ पर तो ये लोग गन वन लेके खड़े। और गाइस मुझे यहाँ पर स्पाइडरमैन की गाड़ी भी दिख चुकी है, वो क्रेन के ऊपर लटक रही है। वो जो सामने क्रेन है उसके ऊपर है वो स्पाइडरमैन की कार जो कि मुझे चाहिए। मुझे उस गाड़ी को कैसे भी करके चुराना पड़ेगा, पर कैसे चुराऊं? सबसे पहले तो इसे मारना पड़ेगा। ये ले, एक सेकंड एक सेकंड, ये क्रेन तो चलने लग गई। अरे ये लोग कहाँ जा रहे हैं? मुझे उनको पकड़ना पड़ेगा। जल्दी से इस गाड़ी के अंदर बैठ जाते हैं। तो गाइस सर मुझे जल्दी से जल्दी उस क्रेन वाले को पकड़ना पड़ेगा जो कि वो क्रेन चला रहा है, क्योंकि उसमें वो स्पाइडरमैन की गाड़ी है जो कि मुझे चाहिए और वो जा रही सामने क्रेन। मुझे उसको कैसे भी करके रोकना पड़ेगा। वो देखो स्पाइडरमैन की कार अभी भी ऊपर लटक रही है। रुक जाओ अंकल, रुक जाओ। अरे ये तो मेरी गाड़ी तोड़ देगा। ये तो बहुत ही ज्यादा खतरनाक स्पीड में चला रहा है, मुझे इसको जल्दी से जल्दी रोकना पड़ेगा। रुक जाओ अंकल, मैं आपको कहीं नहीं जाने दूंगा।
क्या कर रहे हो, क्या कर रहे हो? रुक जाओ, इनकी क्रेन के ऊपर चढ़ जाता हूँ, मुझे चढ़ने दो ऊपर।
अबे बच्चे क्या कर रहा है, मैं तुझे उड़ा दूंगा।
अरे मैं ये कहाँ चढ़ गया, ये क्रेन वाला तो फिर से निकल गया, मुझे इसको जल्दी से पकड़ना पड़ेगा। रुको मेरे पास एक आइडिया है, मैं शॉर्टकट से जाके इसको आगे से रोकने वाला हूँ। चलो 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 फटाफट से चलते हैं, हम इस क्रेन वाले को कैसे भी करके रोकना ही पड़ेगा। अगर वो कहीं दूर निकल गया तो मैं इसको रोक नहीं पाऊंगा। और अभी हम सामने आ चुके हैं, रुक जा, अब तो मैं इसको कहीं नहीं जाने दूंगा। अरे मेरी गाड़ी की हालत ही खराब कर देगा। तो सर मुझे तो समझ नहीं आ रहा इस क्रेन वाले को कैसे रोका जा सके, क्योंकि मैं इसको जैसी गाड़ी बैठता हूँ मेरी गाड़ी की हालत खराब हो जाती है। मुझे वो स्पाइडरमैन की कार कैसे भी करके चाहिए, अगर मुझे वो दूध पीना है तो। मुझे अपनी फैमिली को कैसे भी करके बचाना है, उसके लिए मैं इसको रोक कर रहूंगा। आखिरी बार ट्राई करते हैं, रुक जाओ एक काम करता हूँ, यहाँ पर गाड़ी खड़ी करके उतर जाता हूँ। अरे अंकल रुको रुको रुको, मैं इस क्रेन में चढ़ के रहूंगा। नहीं यार ये तो फिर से निकल गया। तो गाइस अब ये क्रेन मेरे सामने आ चुकी है, मैं करूंगा बढ़िया जंप और नहीं यार फिर से गिर गया। ये क्रेन वाला तो सही में बहुत ही खतरनाक है। पर गाइस मेरे पास एक बहुत ही ज्यादा खतरनाक आइडिया आ चुका है इसको रोकने का, पर उसके लिए आपको जल्दी से जल्दी वीडियो को लाइक करना पड़ेगा और comment में लिखना पड़ेगा स्टॉप द क्रेन. जल्दी जल्दी comment करो स्टॉप द क्रेन ताकि मैं उसको रोक सकूं। तो गाइस आप देख सकते हो मैंने ये पूरा का पूरा रोड ब्लॉक कर दिया है बसों से। यहाँ पर मैंने पंद्रह बसें खड़ी कर दी है उस क्रेन को रोकने के लिए। और ये क्या, वो क्रेन तो आ रही है, मुझे पक्का विश्वास है ये सारी की सारी बसेस उसको रोकने वाली है। और ये भिड़ गया, रुक जा रुक जा, मुझे जल्दी से उसको पकड़ना पड़ेगा। वहां पर वो अटक चुकी है। हमारा बसेस वाला आइडिया यहाँ पर बिल्कुल ढंग से काम कर रहा है और ये क्रेन वाला भी यहाँ पर अटक चुका है। ही ही हा हा हा, ये गाड़ी तो मैं लेकर ही रहूंगा। तो गाइस आप देख सकते हो हमारी बसों ने पूरा का पूरा यहाँ पर काम कर दिया और इस क्रेन वाले को भी मार दिया जाए। मैं यहाँ पर बहुत सारे बॉम्ब फेंकने वाला हूँ ताकि वो क्रेन वाला भी मर जाए और गाइस ये गाड़ी भी हमारी छूटने वाली है। और गाइस आप देख सकते हो ये गाड़ी हमें मिल चुकी है। यहाँ पर थोड़े धमाके हो रहे तो इस गाड़ी को लेकर यहाँ से निकल लेते हैं। फाइनली हमने स्पाइडरमैन की गाड़ी यहाँ पर छुड़ा ली है। ये क्रेन वाले अंकल बहुत खतरनाक थे, पर गाइस अभी हमने गाड़ी चुरा ली है। फटाफट से इसको स्पाइडरमैन के पास लेके चलते हैं और इसके बदले हमें मिलने वाला है बहुत सारा मिल्क, जिससे हम लोग अपग्रेड होकर अपनी फैमिली वालों को बचाने वाले हैं। स्पाइडरमैन आ रहा हूं मैं। और गाइस आप देख सकते हो स्पाइडरमैन की गाड़ी को लेकर हम पहुंच चुके हैं स्पाइडरमैन के पास।
अरे वाह, ये तो मेरी गाड़ी है, मेरी गाड़ी मिल गई, मेरी गाड़ी मिल गई।
स्पाइडरमैन मैंने तो बोला ही था मैं ये गाड़ी ला दूंगा, तुम्हारी गाड़ी आ चुकी है, ये तुम रख लो और ये दूध मैं रख लेता हूँ।
हाँ हाँ, ये दूध तो तुम्हारा ही है, पी लो पी लो।
तो गाइस जल्दी जल्दी इसको पीते हैं और हो जाते हैं अपग्रेड। और गाइस आप देख सकते हो ये खतरनाक सा दूध पीने के बाद हम तो यहाँ पर एक और खतरनाक से हल्क में अपग्रेड हो गए हैं। मेरी पावर्स और मैं खुद यहाँ पे बहुत ही ज्यादा पावरफुल हो चुका हूँ। मुझे लगता है अब मैं अपनी फैमिली वालों को आराम से बचा ही लूंगा। जल्दी जल्दी चलते हैं और अपनी पूरी फैमिली को उस शार्क से बचाते हैं। तो गाइस अभी आप देख सकते हो हम अपनी फैमिली को यहाँ पर बचाने आ चुके हैं। शार्क मैं तुझे नहीं छोड़ने वाला।
अरे बेटा हमें बचा लो, हम इसके मुंह के अंदर गिरते जा रहे हैं, हमें बचा लो।
अरे ये नहीं हो सकता, ये तो बहुत ही जल्दी हो रहा है। तो गाइस सर पहले मेरी पूरी फैमिली शार्क के बिल्कुल दांतों के पास थी, अब वो लोग धीरे धीरे नीचे गिरते जा रहे हैं। मतलब हमारे पास टाइम बहुत ही कम है और हमें अपनी फैमिली को बचाना है। तो चलो फटाफट से यहाँ पर एक खतरनाक सा जंप करते हैं और इस शार्क के ऊपर मैं जंप करके इसकी आंखें फोड़ दूंगा, इसकी नाक फोड़ दूंगा, सबका सब फोड़ने वाला हूँ। थ्री टू वन, और मैं तुझे नहीं छोड़ूंगा। अरे ये क्या, मैं तो पानी में गिर गया, मैं तो इस शार्क तक पहुंच भी नहीं पाया। अरे गाइस आप देख सकते हो ये शार्क अंदर से कितनी बड़ी है। और एक सेकेंड, यहाँ पर क्या चल रहा है? इसने तो अपनी पूरी गैंग को बुला दिया। मुझे यहाँ से जल्दी से निकलना पड़ेगा। अभी तक मैं इतना ज्यादा खतरनाक नहीं हुआ कि मैं शार्क तक पहुंच सकूं, और अगर मैं ज्यादा देर इस पानी में रुका तो इसके ये छोटे छोटे बच्चे मुझे खा जाएंगे। अगर मुझे अपनी फैमिली को बचाना है तो मुझे शार्क के मुंह के ऊपर कूदना पड़ेगा और उसके लिए मुझे और भी ज्यादा अपग्रेड होना पड़ेगा।
पापा, पापा मैं बचा लो, मुझे बहुत डर लग रहा है, बचाओ।
बेटा तू टेंशन मत ले, मैं तुझे बचा कर रहूंगा, पर उसके लिए मुझे अपग्रेड होना पड़ेगा। तो गाइस मुझे लगता है आप सबने अभी तक लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया। जिस जिसने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया उनकी वजह से मैं अपनी फैमिली को नहीं बचा पा रहा। तो जल्दी जल्दी लाइक और सब्सक्राइब करो और comment में लिखो गुड लक हल्क, ताकि मैं जल्दी से जल्दी अपनी फैमिली को बचा सकूं। तो गाइस मैं अपग्रेड होने आ चुका हूं हल्क स्कूल में। ये लोग मेरी मदद करने वाले हैं अपग्रेड होने में। तो गाइस अब ये हम इस हल्क स्कूल में आ चुके हैं। यहाँ पर क्या चल रहा है?
मेरी बात सुनो बच्चों, सारे के सारे हल्क को अपग्रेड होने के लिए चाहिए ये मिल्क, पर मेरे पास इतना मिल्क नहीं है कि मैं तुम सबको दे दूं, इसलिए हम लोग यहाँ पर एक टेस्ट लेने वाले हैं तुम चारों का। तुम चारों में से जो भी सबसे ज्यादा सही आंसर देगा उसको ये मिल्क मिलेगा और वो अपग्रेड होगा। तो क्या तुम तैयार हो?
मैं तो बिल्कुल तैयार हूँ।
ओए मैं तैयार हूँ।
मैं तो पैदा ही तैयार हुआ था।
तैयार हूँ, तैयार हूँ। मेरी बात सुनो, यहाँ पर तीन तीन राउंड होने वाले, हर एक राउंड में एक जने को क्लास से निकाल दिया जाएगा। तो सबसे पहला राउंड, तो आज का सबसे पहला क्वेश्चन मुझे बताओ, एक लीप ईयर में कितने दिन होते हैं?
ये तो बहुत इजी है, 366 डेज।
बहुत बढ़िया, बिल्कुल सही जवाब। अब बताओ हमारे सोलर सिस्टम में कितने प्लेनेट होते हैं?
ओए हमारे सोलर सिस्टम में आठ प्लेनेट होते हैं।
बिल्कुल सही जवाब। अब बताओ कंप्यूटर के ब्रेन को क्या कहा जाता है?
अरे कंप्यूटर के ब्रेन को सीपीयू कहा जाता है।
बिल्कुल सही जवाब, तुम तीनों ने सही जवाब दे दिए। अब बारी इसकी, मुझे बताओ सीपीयू की फुल फॉर्म क्या होती है? सीपीयू, सीपीयू की फुल फॉर्म होती है C form P form U form. बिल्कुल गलत जवाब। तुम्हारा पहला टेस्ट यहाँ पर खत्म होता है और हमारा एवेंजर हल्क होता है डिस्क्वालीफाई। Bye bye. अब जो अगला टेस्ट होने वाला है वो तुम तीनों के बीच में होने वाला है और इस राउंड में से भी एक जना घर जाएगा।
और अब क्वेश्चन भी होने वाले हैं बहुत ही ज्यादा खतरनाक, तो अपनी कुर्सी की पेटी बांध लो, ये मिल्क का क्वेश्चन आने वाला है। छुटकू हल्क, तुम मुझे बताओ स्टैचू ऑफ लिबर्टी कहाँ पर है?
ओए, उससे बड़ा सवाल है, ये स्टैचू ऑफ लिबर्टी कौन है? ये तो बहुत इजी है, मैं तो इसका आंसर बता दूंगा। ओए, मैं तो मजाक कर रहा था, मुझे इसका आंसर आता है, न्यूयॉर्क।
बिल्कुल सही जवाब, स्टैचू ऑफ लिबर्टी है न्यूयॉर्क में। ए सूट वाले, अब तेरी बारी, मुझे बताओ एक क्रिकेट टीम में कितने प्लेयर्स होते हैं?
कौन?
अरे क्रिकेट टीम, क्रिकेट टीम जिसमें क्रिकेट खेलते हैं।
अरे ये क्रिकेट क्या होता है? मुझे तो सिर्फ गिल्ली डंडा खेलना आता है।
और जिसमें छक्का और चौका मारते हैं।
अच्छा अच्छा, उसमें तो दो जने होते हैं।
क्या दो जने? वो कैसे?
उस गेम के अंदर एक जना चोर बनता है और एक जना पुलिस, और पुलिस वाला चोर को पकड़ता है।
अरे मैं चोर पुलिस की बात नहीं कर रहा, छोड़ो अब तुम्हारी बारी हल्क, मुझे बताओ biggest animal in the world, नाम क्या है उनका?
बिगेस्ट एनिमल इन वर्ल्ड क्या, क्या, क्या हो सकता है?
जल्दी बताओ, टाइम बहुत ही कम है, वरना मैं तुम्हें डिस्क्वालीफाई कर दूंगा।
अरे मुझे याद था, क्या है क्या है क्या है? ये हल्क वैसे बड़ा लग रहा है पर ये नहीं है, ये एनिमल तो ना है। हाँ, एंटार्क्टिक ब्लू व्हेल।
बहुत बढ़िया, बिल्कुल सही जवाब। सूट वाले तुम घर जा सकते हो।
यस, बिल्कुल सही टाइम पर आंसर दे दिया।
अब आखिरी राउंड में और आखिरी टेस्ट में सिर्फ तुम दोनों बचे हो। तुम दोनों में से तुम दोनों में से जो भी सबसे ज्यादा सही आंसर देगा उसको मिलेगा ये दूध। तो कौन तैयार आंसर देने के लिए?
मैं तैयार हूँ, मैं बिल्कुल तैयार हूँ।
तो बच्चे मैं तुम्हारे से पांच क्वेश्चन पूछूंगा, तुम्हें पांचों के पांचों के सही जवाब देने पड़ेंगे और फिर मैं सेम छुटकू से ही पूछूंगा। जो भी पांच क्वेश्चन में से सबसे ज्यादा सही आंसर देगा उसको मिलेगा दूध।
चलो अंकल, मैं बिल्कुल तैयार हूँ।
तो बच्चे शुरू करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन, हमारे सोलर सिस्टम में ब्लू प्लेनेट किसको कहा जाता है?
ब्लू प्लेनेट, ब्लू मतलब जिसमें पानी है, पानी तो अर्थ में, अर्थ अर्थ।
बिल्कुल सही जवाब। सेकंड क्वेश्चन, एक दिन में कितने घंटे होते हैं?
एक दिन में 24 आवर्स।
बिल्कुल सही जवाब। तो मुझे बताओ, अगर मैं टेन को वन से मल्टीप्लाई करूं, फिर वापस से वन से, फिर वापस से, फिर वापस से, तो कितना आंसर आएगा?
क्या, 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 क्या बोला? टेन को वन से करा तो टेन, उसको वापस से वन किया तो टेन, फिर वापस से वन किया तो टेन, इसका आंसर है टेन।
बिल्कुल सही जवाब। तो मुझे बताओ फेसबुक का फाउंडर कौन है?
नरेंद्र मोदी।
क्या क्या बोला?
अरे रुक रुक, मुझे नहीं पता इसका आंसर ये फेसबुक का फाउंडर कौन है। अरे काइजर फटाफट से comment करके बताओ फेसबुक का फाउंडर कौन है।
पांच, चार, तीन, दो, एक।
अरे रुको रुको,
अगला क्वेश्चन और लास्ट क्वेश्चन, दुनिया का सबसे लार्जेस्ट कॉन्टिनेंट कौन सा है?
एशिया।
बहुत बढ़िया, तुमने पांच में से चार आंसर सही दिए। अब तुम्हारी बारी कद्दू।
ओए, मेरा नाम कद्दू नहीं है, मेरा नाम है चुटकू हल्क।
अरे हाँ वही वही सेम।
तो गाइस अभी मैंने यहाँ पर पांच में से चार क्वेश्चन सही दे दिए, तो इस चुटकू हल्क को पांच में से तीन सिर्फ सही देने या फिर उससे भी कम, फिर मैं जीत जाऊंगा।
तुम्हारा सबसे पहला question, national animal of India कौन है?
ओए, ये तो बहुत इजी है, tiger.
Second question, national bird of India.
ओए,
ये भी इजी है, पीकॉक।
बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन, नेशनल फ्लावर कौन सा इंडिया का?
ओए ये तो और भी इजी है, लोटस।
अरे ये क्या, इसको इतने इजी इजी क्वेश्चन पूछ रहे हो और मेरे से इतने हार्ड।
बच्चे तुम चुप रहो, मुझे बताए मुझे क्या करना है। अगला क्वेश्चन, मुझे बताओ फ्रांस की कैपिटल क्या है?
ओए न्यू दिल्ली है, क्या बोला?
अरे बेटे फ्रांस की, फ्रांस की।
नहीं पता नहीं पता नहीं पता। अरे कैसे इसको भी फोर्थ क्वेश्चन नहीं आया, मुझे भी फोर्थ क्वेश्चन नहीं आया, बस ये दोनों के दोनों आंसर गलत दे दे।
ओए ओए मुझे तो पता ही नहीं, मैं तो आज तक घर से बाहर नहीं निकला।
तुम्हारे पास टाइम कम है, जल्दी बताओ।
ओए बस अब मेरा आखिरी क्वेश्चन है, इसमें तो मैं जीत कर रहूंगा।
नहीं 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 नहीं, इससे कुछ हार्ड क्वेश्चन पूछ लो प्लीज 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 प्लीज।
तुम्हारा आखिरी क्वेश्चन तो मुझे बताओ, what is the process of liquid turning into gas at its boiling point called?
ओए ये चीटिंग चल रही है, मुझे नहीं खेलना ये गेम, मेरे साथ चीटिंग चल रही है, इतने हार्ड क्वेश्चन पूछ रहे हो, मैं जा रहा हूँ। मम्मी मम्मी।
वो चुटकू हल्क इसका आंसर नहीं दे पाया, इसका मतलब तुम जीत चुके हो।
इसका मतलब अरे बहुत बहुत शुक्रिया। तो गाइस सर अभी आप देख सकते हो इस खतरनाक से टेस्ट देने के बाद मैं ये खतरनाक सा मिल्क जीत चुका हूं। इसको फटाफट से पीते हैं
और हो जाते हैं अपग्रेड। अब कब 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 कब।
और गाइस सर आप देख सकते हो मैं यहाँ पर बन चुका हूँ एक बहुत ही ज्यादा खतरनाक हल्क। इस हल्क की चार चार हाथ है और पीछे से पूंछ भी निकल रही है और हाथ में है एक खतरनाक सी स्वॉर्ड जो कि बहुत ही ज्यादा बढ़िया लग रही है। इसके ऊपर यूज करी जाए ये तो बहुत ही खतरनाक है। मेरी पावर्स यहाँ पर सही में बहुत ही ज्यादा बढ़ चुकी है। और गाइस मुझे लगता है अब तो मैं अपनी फैमिली वालों को बचा ही लूंगा उस खतरनाक सी शार्क से। उस शार्क ने हमें बहुत परेशान कर दिया, अब मैं उसे नहीं छोड़ने वाला। आ रहा हूं मैं शार्क, मैं तुझे नहीं छोड़ूंगा। तो गाइस सर अभी आप देख सकते हो मैं यहाँ पर एक खतरनाक सा हल्क तो बन चुका हूं, पर मेरे पास एक और प्लान है। क्यों ना मैं इस शार्क के पीछे से जाऊं, इसको पता भी नहीं चलेगा। मैं इसके पीछे बॉडी पर चढ़ जाऊंगा और फिर जाकर इसके मुंह पर खतरनाक पंच मारने वाला हूं। तो चुपचाप इसके पास चलते हैं, बिल्कुल किसी को पता नहीं चलना चाहिए, मैं शार्क को नहीं छोड़ने वाला। चलो फटाफट से, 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 ये क्या, ये, इसका पीछे मुंह कैसे? इसका मुंह तो आगे था, ये पीछे कैसे हो गया? इसके क्या दो दो मुंह है क्या? और एक कैसर ये शार्क तो बहुत ही खतरनाक निकली, इसके तो यहाँ पर दो दो मुंह है, एक आगे और एक पीछे। अब मैं अपनी फैमिली वालों को कैसे बचाऊंगा?
हा हा हा, तुम्हें लगा तुम अपनी फैमिली वालों को बचा लोगे, अब तो मैं तुम्हारे फैमिली वालों को और जल्दी जल्दी खाऊंगी। आम नम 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 नम, आम नम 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 नम।
अरे बेटा ये क्या हो रहा है, ये क्या हो रहा है?
बचाओ बचाओ।
अरे कैसर ये क्या कर दिया मैंने? मैंने शार्क को तो और भी गुस्सा दिला दिया है। ये हमारी फैमिली को और जल्दी जल्दी खाने वाली है। अब मुझे जल्दी से जल्दी कुछ करना पड़ेगा और अपनी फैमिली वालों को बचाना ही पड़ेगा। हमारे पास ज्यादा टाइम नहीं है और अगर मैंने थोड़ा भी लेट किया तो काइजर बहुत ही बड़ी दिक्कत होने वाली है। तो जल्दी चलकर अपग्रेड होके आते हैं। इस बार तो मैं दुनिया का सबसे खतरनाक हल्क बनकर रहूंगा।
मेरे बच्चों तुम लोगों का स्वागत है इस खतरनाक से चैलेंज में। मैंने सुना है तुम सबके सब अपग्रेड होना चाहते हो। हल्क, सोनिक और वेनम, तुम तीनों के तीनों अपग्रेड होना चाहते हो और मैं तुम्हें अपग्रेड करने वाला हूँ क्योंकि मेरे पास है एक नहीं, दो नहीं, तीन तीन मिल्क के पैकेट। इन तीनों मिल्क के पैकेट को तुम तीनों में से जो भी पिएगा वो बनने वाला है सबसे खतरनाक।
ये तो मैं ही पी कर रहूँगा।
अरे तो मैं क्या यहाँ पर देखने आया हूँ?
तुम सब देखते रह जाओगी जब मैं ये सब का सब पी जाऊँगा। वो तो अभी पता चलने वाला है कौन पिएगा ये मिल्क और कौन पानी में जाएगा। तो मैं बताता हूँ तुमको इस चैलेंज में करना क्या है। यहाँ पर इतनी सारी बाइक्स हैं, इन बाइक में से कोई भी बाइक लेकर जाकर तुम्हें निकल जाना है इस पूरे चैलेंज को कंप्लीट करने के लिए। बीच में आने वाले हैं बहुत सारे ऑब्स्टिकल्स, सारे ऑब्स्टिकल्स को क्रॉस करते करते तुम्हें पहुँचना पड़ेगा फिनिशिंग लाइन पर। अगर फिनिशिंग लाइन पर पहुँचने से पहले तुम कहीं पर भी नीचे गिरे तो तुम्हें दूध क्या बिस्किट भी नहीं मिलने वाला। चलो चैलेंज शुरू किया जाए।
मैं तुम सबसे छोटा हूँ, इसलिए सबसे पहले मैं जाऊँगा, कोई नहीं जाएगा।
ओके ओके, तुम जाओ सोनिक, देखते हैं तुम क्या करने वाले हो।
मैं तो इसको जीतने वाला हूँ। हट जाओ सबके सब, सोनिक आ रहे हैं। मुझे कैसे भी करके वो तीनों के तीनों मिल्क को पीना है ताकि मैं अपग्रेड हो सकूं। मैं तो कैसे भी जीत कर रहूँगा। Let's go.
तो गाइस सोनिक तो यहाँ पर फुल स्पीड में जाता जा रहा है इस चैलेंज को कंप्लीट करने में। पर गाइस अगर आप चाहते हो सोनिक यहाँ पर ही गिर जाए तो जल्दी जल्दी comment कर दो बैड लक टू सोनिक, क्योंकि गाइस अगर आप बैड लक सोनिक को लिखते हो तो ये कभी भी नीचे गिर सकता है। तो जल्दी जल्दी comment कर दो बैड लक सोनिक और गुड लक hulk, ताकि मैं जीत सकूँ।
मैं तो ही जीतने वाला हूँ, कोई जितना भी बैड लक comment कर ले, मैं तो जीत कर रहूँगा। सबके सब हट जाओ, सोनिक को बहुत ही ज्यादा गुस्सा आ चुका है, हट जाओ। मैं जाकर ये पूरा का पूरा चैलेंज जीतने वाला हूँ।
बहुत बढ़िया सोनिक, तुम बहुत ही अच्छा कर रहे हो।
अरे अंकल क्यों बोला आपने, मुझे बचाओ।
मुझे तो पता ही था ऐसा ही होने वाला है। वेनम से आज तक कोई नहीं जीत पाया, ना कोई जीत पाएगा। सबके सब छोटे छोटे बच्चों साइड हो जाओ, वेनम आ चुका है। मैं इस चैलेंज को जीत के वो सौ करोड़ रुपए घर लेकर जाऊँगा।
सौ करोड़, सौ करोड़ भी मिल रहे हैं क्या? मुझे लगा सिर्फ दूध मिल रहा है।
अरे बच्चे, वो दूध सौ करोड़ के बराबर है, वो दूध तो मेरा ही होगा। मैं सारा का सारा दूध पीकर अपग्रेड हो जाऊँगा दुनिया के सबसे खतरनाक वेनम में।
अरे काइजर, ये वेनम का बच्चा तो बहुत ही ज्यादा अच्छी बाइक चला रहा है। मुझे बहुत ही डर लग रहा है कहीं ये पूरा का पूरा चैलेंज ना कंप्लीट कर दे।
अरे hulk, तुम टेंशन मत लो, मैं ये पूरा का पूरा चैलेंज कंप्लीट करूँगा। तुम्हें मैं मौका भी नहीं देने वाला। मैं फिनिशिंग लाइन पर पहुंचकर सारा का सारा दूध पी जाऊँगा।
उसके लिए तुझे फिनिशिंग लाइन पर पहुँचना पड़ेगा। तो गाइजर आपको पता है क्या करना है, जो सोनिक के साथ हुआ था वो इसके साथ भी होना चाहिए। तो जल्दी जल्दी comment कर दो bad luck to Venom.
Sonic के साथ इसलिए हुआ था क्योंकि उसने बाइक नहीं चेंज करी थी। मैं बाइक चेंज करूंगा और ये चैलेंज जीत कर दिखाऊंगा।
अरे गिर जा गिर जा गिर जा। अरे कैसर जल्दी comment करते जाओ बैड लक टू वेनम, ताकि ये जल्दी से जल्दी गिर जाए और फिर मेरी बारी आने वाली है और मैं ये चैलेंज तो कंप्लीट कर करूंगा। गिर जा गिर जा।
अरे बच्चे तुम टेंशन मत लो, मैं नहीं गिरने वाला। मैं इस पूरे चैलेंज को कंप्लीट कर कर रहूंगा, मुझे कोई नहीं रोक सकता। अरे अरे मुझे मत रोको। अरे ये तो बहुत ही बुरा हुआ, दोनों के दोनों कंटेस्टेंट गिर चुके हैं। अब तुम्हारी बारी आ चुकी है। मुझे लगता है ये मिल्क किसी को नहीं मिलने वाला, तुम में से कोई अपग्रेड नहीं होएगा।
अंकल आप टेंशन मत लो, मैं जाकर अभी के अभी अपग्रेड होने वाला हूं, क्योंकि कैसर मुझे अपनी फैमिली को बचाना है तो मुझे ये कैसे भी करके चैलेंज करना ही पड़ेगा। तो जल्दी जल्दी comment में लिख दो गुड लक hulk. अगर आप comment करोगे गुड लक hulk तो मेरे चांसेस यहाँ पर बहुत ही ज्यादा बढ़ने वाले हैं इस चैलेंज को जीतने के लिए। तो जल्दी जल्दी गुड लक hulk comment कर देना और अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि अभी हम लोग यहाँ पर निकल चुके हैं इस पूरे के पूरे चैलेंज को कंप्लीट करने के लिए। तो अभी यहाँ से अपनी बाइक चला लेते हैं, आराम आराम से जाना पड़ेगा, ना ही सोनिक की तरह गिरूंगा ना ही वेनम की तरह। वो दोनों के दोनों तो गिर गए पर मैं यहाँ पर बिल्कुल भी नहीं गिरने वाला। मैं ये चैलेंज पूरा का पूरा कंप्लीट करने वाला हूं। तो यहां से चल लेते हैं, फिर यहां से भी चल लेंगे। ये चैलेंज सही में बहुत ही खतरनाक है पर हम इसको पूरा कंप्लीट कर कर रहेंगे। आप बस लाइक और सब्सक्राइब करते रहो अगर आपने अभी तक नहीं किया है तो। मुझे उस शार्क से पूरी की पूरी फैमिली को बचाना है तो फटाफट से चलते हैं, अपनी पूरी फैमिली को बचा लेते हैं। पर अपनी फैमिली को बचाने के लिए मुझे वो सारा का सारा मिल्क पीना पड़ेगा और मिल्क पीने के लिए मुझे ये चैलेंज कंप्लीट करना पड़ेगा। तो जल्दी जल्दी इस वाली बाइक पे बैठते हैं और ये पूरा का पूरा चैलेंज कंप्लीट कर कर दिखाते हैं। यहाँ से फटाफट से अपनी बाइक को लेकर चलते हैं और हमें पानी में नहीं गिरना, सीधा सीधा जाते रहना है और ये पूरा चैलेंज कंप्लीट करना है। आराम से यहाँ से जाएंगे, फिर यहाँ से भी निकल जाएंगे। तो ये पार्ट तो हमने आराम से कंप्लीट कर दिया। अभी तक मैंने सिर्फ टेन परसेंट इस चैलेंज का कंप्लीट किया है। एक सेकंड, यहाँ पर वेनम गिरा था, मुझे यहाँ पर बात नहीं करनी चाहिए, आराम से बाइक चलाते चलाते जाना चाहिए और ये पूरा चैलेंज कंप्लीट कर देना चाहिए। आराम से आराम से, नहीं गिरना नहीं गिरना नहीं गिरना। और गाइस आप देख सकते हो मैंने इसको भी क्रॉस कर दिया जहां पे वेनम गिर चुका था। तो सोनिक और वेनम से तो मैं ऑलरेडी आगे निकल चुका हूं। अब बस मुझे ये पूरा का पूरा चैलेंज फिनिश भी करना है। तो जल्दी जल्दी अपने यहाँ पर बाइक को लेकर जाते हैं, पर आराम से जाना पड़ेगा और यहाँ से फुल स्पीड में बाइक को लेकर जाएंगे। और गाइस आप देख सकते हो बढ़िया लैंडिंग हमारी हो चुकी है। अब यहाँ से हमें यहाँ से क्यों जाना है? और ये क्या, मैं तो कभी भी पानी में गिर सकता हूं, पर मुझे पानी में नहीं गिरना, मुझे पहुंचना है फिनिशिंग लाइन पर। लैंडिंग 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 और ये बढ़िया लैंडिंग यहाँ पर हो चुकी है। तो गाइस यहाँ पर तो अजीब सा पजल आ चुका है, मुझे इस पजल से बचते बचाते जाना पड़ेगा फिनिशिंग लाइन पर। यहाँ से जाएंगे, लेट्स गो। हमने ये पजल भी यहाँ पर पूरा का पूरा क्रॉस कर लिया और ये बसें क्यों यहाँ पर गोल गोल घूम रही है, इन बसों से मुझे बचते बचाते जाना पड़ेगा।
बच्चे तुम बहुत ही अच्छा कर रहे हो। अगर तुमने ये सारा का सारा चैलेंज कंप्लीट किया तो याद रखना तुम दुनिया के सबसे खतरनाक हल्क बनने वाले हो।
अरे अंकल मुझे बिल्कुल ढंग से याद है, मुझे दुनिया का सबसे खतरनाक हल्क कैसे भी करके बनना ही पड़ेगा, क्योंकि मुझे अपनी पूरी की पूरी फैमिली को बचाना है। तो यहाँ से अपनी बाइक को आराम आराम से लेकर जाएंगे, इससे बचते बचाते हमें जाना पड़ेगा और यहाँ से भी निकल जाते हैं। तो गाइस अभी तक तो बहुत ही अच्छा चल रहा है, जित, जितने भी जिन्होंने गुड लक हल्क लिख दिया है वो तो बहुत ही बढ़िया, पर जिन्होंने नहीं लिखा फटाफट से कर दो, क्योंकि बहुत ही ज्यादा जरूरत पड़ने वाली है। धीरे धीरे ये चैलेंज बहुत ही ज्यादा हार्ड होने वाला है, तो जल्दी जल्दी गुड लक हल्क comment कर देना। और यहां से अपनी बाइक को लेते जाते आराम से, बिना गिरे बिना गिरे बिना गिरे। और गाइस आप देख सकते हो हमने इसको भी क्रॉस कर दिया है। तो अभी तक हमने 50% चैलेंज कंप्लीट किया है। सामने मुझे फिनिशिंग लाइन दिख रही है, पर उससे पहले बहुत सारे ऑब्स्टिकल्स हैं, तो उन सारे के सारे ऑब्स्टिकल्स को कंप्लीट करते करते हम लोग जाने वाले हैं फिनिशिंग लाइन पर। तो यहां से अपनी बाइक को मुड़ा लेते हैं। और गाइस ये पांडा बीच में क्या कर रहा है, इससे हमें बचना पड़ेगा, पता चले हमें मारने लग जाए। यहां से मुड़ जाएंगे, बहुत ही ज्यादा खतरनाक यहाँ पर चल रहा है। और गाइस फिनिशिंग लाइन हमारे बहुत ही ज्यादा क्लोज आती जा रही है, पर ऑब्स्टिकल्स भी बहुत ही ज्यादा बढ़ते जा रहे हैं। एक भी गलती और हम सीधा नीचे गिर जाएंगे। और गाइस आप देख सकते हो फिनिशिंग लाइन हमारे सामने, बस हमारे बीच में ये छोटे मोटे ऑब्स्टिकल्स हैं, इन सबसे बचते बचाते जाना पड़ेगा बिना नीचे गिरे सीधा फिनिशिंग लाइन पर। और गाइस आप देख सकते हो हम लोग पहुंच चुके हैं फिनिशिंग लाइन पर। मैंने ये पूरा का पूरा चैलेंज कंप्लीट कर दिया।
बच्चे बहुत बढ़िया, तुमने पूरा का पूरा चैलेंज कंप्लीट कर दिया। इसका मतलब ये तीनों के तीनों मिल्क तुम्हारे होने वाले हैं। जल्दी जल्दी सारा दूध पी लो और अपग्रेड हो जाओ।
अरे थैंक यू अंकल. तो गाइस आप देख सकते हो सारा का सारा दूध हमें मिल चुका है। फटाफट से इसको पीते हैं और हो जाते अपग्रेड। अब कब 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 अब इसकी बारी, अब कब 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 अब इसकी बारी, अब कब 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 कब। और गाइस आप देख सकते हो मैं यहाँ पर अपग्रेड हो चुका हूँ एक खतरनाक से हल्क में। मैं पानी में क्यों गिर रहा हूँ, मुझे यहाँ से जाना पड़ेगा। पर गाइस आप देख सकते हो मैं सही में यहाँ पर बहुत ही ज्यादा खतरनाक हो चुका हूँ। ये हल्क तो सही में बहुत ही खतरनाक है, पीछे है खतरनाक खतरनाक विंग्स, और मैं सही में बहुत ही ज्यादा पावरफुल हो चुका हूं। तो ये हल्क तो सही में बहुत खतरनाक है। अब गाइस टाइम आ चुका है उस शार्क के बच्चे को खत्म करने का। उसने हमें बहुत परेशान कर दिया और हमारे फैमिली वालों को भी। जल्दी जल्दी जाते हैं और उसको खत्म करते हैं ताकि हम अपनी फैमिली को बचा सके। तो गाइस अभी आप देख सकते हो मैं अपनी फैमिली को बचाने आ चुका हूं इस शार्क से। शार्क मेरी बात सुन ले, अब मैं भी बहुत ही ज्यादा खतरनाक हो चुका हूं।
तुम इतने खतरनाक नहीं हो सकते कि तुम मुझे मार दो। हा हा हा।
बच्चे बच्चे हमें बचा लो, हम कभी भी पानी में गिर सकते हैं, हमें बचा लो।
पापा पापा हमें चलो।
मैं तुम्हारी फैमिली को खत्म कर दूंगा।
लगता है ये ऐसे नहीं मानने वाला, मुझे इसको खत्म करना ही पड़ेगा।
नहीं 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 नहीं,
हा हा हा, ये ले।
नहीं रुक जाओ, ये क्या कर रहे हो मेरे साथ? आ, मुझे छोड़ दो।
तो गाइस लगता है शार्क के बच्चे को खत्म करने का टाइम आ चुका है। फटाफट से इसको उठाते हैं और यहां से फेंक देते हैं दूर, समुंदर दूर।
अरे बेटा हम बच गए, हम बच गए।
अरे मुझे छोड़ दो, कहाँ लेकर जा रहे हो?
अब जब तक तुम सॉरी नहीं बोलने वाले मैं तुम्हें समुंदर में वापस नहीं डालने वाला।
ऐसा मत करो, मुझे पानी में जाना है, मुझे पानी में।
तो जल्दी सॉरी बोल दो वरना पानी में नहीं डालूंगा।
मैं सॉरी नहीं बोलूंगा।
अच्छा ठीक है, तो फिर मैं तुम्हें इधर ही फेंक देता हूँ।
नहीं नहीं, मुझे बचा लो, मैं मरने वाला हूँ, मैं मरने वाला हूँ।
तो जल्दी सॉरी बोलो, अगली बार मेरी फैमिली से दूर रहोगे।
मैं सॉरी बोलता हूँ, सॉरी, मैं अगली बार तुम्हारी फैमिली से दूर रहूंगा, मुझे बचा लो प्लीज प्लीज।
मैं तो मजाक कर रहा था, मैं तुम्हें बचाने नहीं वाला, चल निकल यहाँ से। तो गाइस अभी शार्क से हमने अपना बदला पूरा कर लिया और ये भी थोड़ी देर में मर भी जाएगा क्योंकि मैं इसको पानी में नहीं डालने वाला। और पानी के बिना आपको तो पता ही है शार्क के साथ क्या होता है।
अरे बेटा मुझे तो लगा था मैं मर जाऊंगा, पर तुमने हमें बचा लिया।
हाँ पापा, आपने हमें बचा लिया। थैंक यू hulk, तुमने हमें बचा लिया।
अब मैं इतना भी खास नहीं। तो गाइस आप देख सकते हो मैंने अपनी पूरी की पूरी फैमिली को बचा लिया है और मैं यहाँ पर दुनिया का सबसे खतरनाक hulk भी बन चुका हूँ। तो ये सही में बहुत ही खतरनाक है। वो सारे मिल्क तो बहुत ही ज्यादा काम आ गए और हमें नई चीज भी पता चल चुकी है कि दूध पीने से बहुत ही ज्यादा शक्ति आती है। तो आप भी जल्दी जाकर बहुत सारा दूध पियो। तो गाइस अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर देना, पता नहीं इस वीडियो फटाफट से comment करके बता दो। और गाइस Instagram और डिस्कॉर्ड डिस्क्रिप्शन में वहां पे जाके जॉइन फॉलो करना। और गाइस मैं मिलूंगा आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।